मेरे हसबैंड को सप्ताह में एक बार अगर सोयाबीन से बनी कोई रेसिपी खाने को ना मिले तो वो ज़िद करके बनवा लेते हैं। तो आज ऐसा ही हुआ था, काफ़ी दिन हो गए थे बनाए हुए, मैंने सोचा चलो आज कुछ नया बनाया जाए। वैसे तो मेरे हसबैंड को सोयाबीन की सब्ज़ी या पराठे खाने बहुत ही ज़्यादा पसंद हैं, जो मैं आए दिन बनाती रहती हूँ और आप सबके साथ शेयर भी की हुई हूँ। लेकिन आज जो सब्ज़ी मैं बनाने जा रही हूँ ना, अगर आप एक बार अपने बच्चों को घर में बनाकर खिला देंगे तो बच्चे सप्ताह में दो से तीन दिन इसकी डिमांड करेंगे। तो इसके लिए मैंने एक कटोरी सोयाबीन की बड़ी ले ली है, छोटी वाली। आप यहाँ पर कोई सी भी ले सकते हो, मेरे पास छोटी थी तो मैं यही यूज़ कर रही हूँ। साथ में मैंने एक कप के बराबर इसमें मटर डाल दी है और दोनों ही चीज़ों को ना एक साथ उबाल लेंगे। सोया बड़ी को उबलने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है, तो बहुत जल्दी से उबल जाती है और जो मटर है वो फ्रोजन वाली है तो उसे भी उबलने में बिल्कुल टाइम नहीं लगेगा। और अब मैंने ले लिया यहाँ पर एक कटोरी भर कर चना की दाल। इसको मैं हाथों हाथ ही धुल लूँगी चार से पाँच बार। और इधर मैंने कुकर में चढ़ा दिया है थोड़ा सा पानी, लगभग एक से डेढ़ गिलास के बराबर। और सारी दाल को धुलकर इसमें डाल लेंगे। थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल रहे हैं, थोड़ा सा नमक और साथ में रेड चिली का पाउडर। और अच्छे से दाल को उबाल लेंगे दो से तीन विसल आने तक। और इधर जो सोया बड़ी है ना, वो देखिए जब उबलती है ना इस तरह से तो पानी बाहर आता है, तो इसीलिए अब ये उबल चुकी है। मैंने इसको अच्छे से उबाल लिया है एक दो मिनट के लिए। तो गैस की फ्लेम को बंद करेंगे और इसे निकाल कर ठंडा होने देंगे। तो मैंने सारी सोया बड़ी और मटर को निकाल कर ठंडा होने दिया है। और इधर जो कुकर है वो अच्छे से दाल ना उबल गई है। इससे क्या होता है ना, दाल बाहर नहीं आती है सीटी के साथ, तो जैसे ही उबाल आ जाता है उसके बाद ही हमें ढक्कन बंद करना चाहिए। इससे ना बहुत ही बढ़िया दाल पकती है। तो चलिए दाल को मैं पूरे तीन विसल लगने दूंगी, तब तक यहाँ पर मैं थोड़ा सा तड़का चॉप कर ले रही हूँ। और दोस्तों आप कहाँ से मेरी वीडियोस देखते हो मुझे कमेंट में आप ज़रूर से बताया कीजिए। आप लोग जब मुझे कमेंट करते हो तो मुझे बहुत ही ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है, इतना सपोर्ट आप सभी का मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है देखकर। तो ऐसी ही मज़ेदार रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब और पेज को FOLLOW करना बिल्कुल मत भूला कीजिए। चलिए मैंने यहाँ पर एक टमाटर काट लिया है जो मेरे पास सिर्फ एक ही रखा हुआ था, और साथ ही साथ थोड़ा सा अदरक कद्दूकस कर लिया है और हरी मिर्चें चॉप कर ली हैं लंबी लंबी। तो आज ना मंडे था तो मंडे को मेरे घर लहसुन प्याज नहीं बनता है, तो इसीलिए मैं यहाँ पर बिना लहसुन प्याज की सब्ज़ी बना रही हूँ। आप चाहो तो इसमें लहसुन प्याज भी डाल सकते हो। अब मैंने यहाँ पर एक कप के बराबर सोया बड़ी ले ली है बिना पानी निचोड़े। इसका मैं पेस्ट बनाऊँगी दरदरा सा। अगर आप लहसुन प्याज डाल रहे हैं तो आप ये बिल्कुल मत बनाइएगा। और इधर जो कुकर है ना उसमें पूरी तीन बिसल आ गई हैं, तो मैंने उसको रख दिया है दूसरे चूल्हे पर ताकि इसकी गैस निकल जाए। और इधर हमने चढ़ा दी है कढ़ाई और उसमें डाल दिया है सरसों का तेल।
अच्छे से तेल को गर्म कर लिया है और डालेंगे हींग और जीरा अच्छी क्वांटिटी में। साथ में सूखी मिर्च डाल दी है चार। इसी के साथ यहाँ पर कद्दूकस किया हुआ अदरक डाल दिया है और साथ में हरी मिर्च डाल दी है। सारी चीज़ों को ना हल्का सा ब्राउन करेंगे। उसके साथ ही मैंने इसमें टमाटर भी ऐड कर दिया है और आप चाहो तो लहसुन प्याज भी यहाँ पर ऐड कर सकते हो। चलिए जी, अब हम डाल रहे हैं इसमें सोया बड़ी और मटर। और जो सोया बड़ी है ना, उसको मैंने हल्का सा निचोड़ लिया है ताकि ये जो ना मतलब ज़्यादा भुनने में टाइम ना लगे, नहीं तो आपको बहुत ज़्यादा भूनने पड़ेंगे अगर आप इसे नहीं निचोड़ोगे तो। तो मैंने ठंडा करके सोया बड़ी को निचोड़ लिया था हल्का सा ताकि जल्दी भुन जाए। और तेज़ पत्ता डालना भूल गई थी तो मैं अभी डाल रही हूँ, बाद में याद आई थी मुझे। और आप डाल भी सकते हो, स्किप भी कर सकते हो, आपके टेस्ट के ऊपर डिपेंड करता है, पर आप डालोगे ना तो बहुत बढ़िया स्वाद आएगा इससे। अब सारी चीज़ें अच्छे से भुन चुकी हैं। जो मैंने सोया बड़ी का पेस्ट बनाया था ना, वो देखिए इस तरह से गीला गीला बनाया क्योंकि सोया बड़ी को हमने निचोड़ा नहीं था। और इसी के साथ मैं डाल रही हूँ कुछ बेसिक मसाले, जिसमें रेड चिली पाउडर है, ज़्यादा तीखा नहीं है ये, और साथ में ही हल्दी पाउडर, काश्मीरी लाल मिर्च डाल दी है। और अब डाल रही हूँ मैं एक चम्मच के बराबर यहाँ पर सब्ज़ी मसाला। आप इसकी जगह पर ना सांभर मसाला, अगर आप सांभर का टेस्ट पसंद करते हैं तो वो भी डाल सकते हैं, या फिर आप डाल सकते हो उसमें किचन किंग मसाला, सब्ज़ी मसाला, या फिर अगर आपको कोई मसाला पसंद नहीं है तो आप थोड़ा सा यहाँ पर गरम मसाले का भी यूज़ कर सकते हो। चलिए अच्छे से ना मसालों के साथ सारी चीज़ों को भून लिया है मैंने एकदम चिटकने तक, और सब्ज़ी बहुत ही बढ़िया से तेल छोड़ गई है। तो चलिए अब मैंने यहाँ पर जो चना दाल थी ना उसको एकदम खड़ा खड़ा ही उबाला है, आप देख सकते हो एकदम मतलब हल्की सी मैश हो रही है अगर हम इसे मैश करेंगे तो, लेकिन जो दाना है ना वो बिल्कुल अलग-अलग है और हमें इसी तरह का चाहिए। अब मैं इसमें आधा कप के बराबर पानी यूज़ कर रही हूँ क्योंकि मैं इसे थिक बनाऊँगी, हल्की सूखी सी। अगर आप दाल टाइप में पतली रखना चाहते हो राइस के साथ तो आप इसे और पानी डाल सकते हैं। स्वाद के अनुसार नमक डाल दिया है और बढ़िया से इसे मिक्स करेंगे। चलिए जी अब हम इसे पका लेंगे लगभग सात से आठ minute slow to medium flame पर। उसके बाद आप सब्जी देख सकते हो कितनी ज़्यादा मज़ेदार लग रही है। तो हल्की सी मतलब गीली भी रहेगी ये क्योंकि मैं इसे पराठे के साथ सर्व करूँगी। और आज इतनी बढ़िया खुशबू आ रही है ना मेरे किचन में से, मतलब मैं बता नहीं सकती। अभी विंटर आ रहे हैं तो आप इस सब्ज़ी को ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। ऊपर से मैंने कसूरी मेथी और साथ में गरम मसाला और थोड़ा सा हरा धनिया डाल दिया है। ये तीनों चीज़ें डालेंगे ना लास्ट में तो सब्ज़ी का स्वाद और ज़्यादा इन्हेंस हो जाएगा और खाने में बेहद ही लजीज लगेगी। विंटर में ना बच्चों को इस तरह की चीज़ें बहुत पसंद आती हैं और आप इस सब्ज़ी को एज अ चाट भी खा सकते हो। ऊपर से नींबू और मिर्ची साथ में जो सौंठ होती है उसे छिड़क के बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है। और इसे आप सूखा करके फीलिंग में भी भर सकते हो, पराठे में, कचौरी में, उसमें भी ये बहुत ज़्यादा पसंद आती है सभी को। तो मैं इसके साथ पराठा बना रही हूँ। मेरे हस्बैंड को ट्रायंगल शेप पराठा बहुत ज़्यादा पसंद आता है सोयाबीन की सब्ज़ी से। और आज जो सब्ज़ी मैंने बनाई है ना, ये आज से पहले शायद हस्बैंड ने कभी नहीं खाई होगी।
मटर और सोयाबीन तो मैं बनाती रहती हूँ, लेकिन चना दाल आज मैंने अपने खुद से मन से डाली थी और सच में इतनी स्वादिष्ट बनी थी ना दोस्तों, आप एक बार मेरे कहने पर इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। तो यहाँ पर हमारे लेयरिंग पराठे भी हो गए हैं बनकर तैयार, देख सकते हैं एकदम फूले फूले और करारे करारे बन गए हैं। तो मैंने फटाफट से यहाँ पर थाली भी लगा ली है, बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार दिख रही है आज की सुपर हेल्दी और टेस्टी सी थाली। तो चलिए दोस्तों, आज तो हस्बैंड की बल्ले बल्ले होने वाली है क्योंकि उनकी आज पसंदीदा सब्ज़ी बनी है और मेरे घर में सभी को बहुत पसंद है इस तरह की रेसिपी। आपको अगर मेरी रेसिपी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब और पेज को FOLLOW करना बिल्कुल मत भूला कीजिए दोस्तों। तो मैं मिलती हूँ आप सभी से नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Bye bye, take care.